अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो आपका DAV Staff Recruitment निकली है उसमें जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने जा रहा है उसमें जो आपकी मिनिस्ट्रियल स्टाफ की रिक्रूटमेंट है उसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा for LDC, UDC and other post के लिए एंड आल्सो फॉर लाइब्रेरियन। तो इसमें देखिए, मैंने एक प्रीवियस वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपके जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स है वो मैंने अपलोड किए थे कि आपके डिफरेंट सब्जेक्ट का सिलेबस क्या होगा, लेकिन उसमें एक आपका टॉपिक मिसिंग रह गया था जो मैं इसमें डिफाइन नहीं कर पाया था। तो चलिए थोड़ा सा वीडियो पहले का रिव्यू ले लेते हैं। तो पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें मैंने आपको करियर ग्राफ के बारे में बताया था, इंटरव्यू डेमो के बारे में बताया था, पासिंग मार्क्स मैंने नहीं बताए थे जो कि मुझे काफ़ी कमेंट्स आए। देखिए फ्रेंड्स, इतना वीडियो मैंने बनाया था तो कई बार ऐसा होता है कि कोई लिटिल बिट जो टॉपिक है वो स्किप हो जाता है। तो चलिए सबसे पहले मैं यही पासिंग मार्क्स का ही यहाँ पर मैं डिस्कस करूँगा। देखिए, according to DAV CMC recruitment जो इन्होंने इस बार निकाली है ऑल ओवर इंडिया, इसमें पासिंग क्राइटेरिया उन्होंने कोई नहीं बताया कि आपके पासिंग क्राइटेरिया में मार्क्स कितने होनी चाहिए। उन्होंने बस इतना बताया कि जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई करेंगे उनको पैक सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा, प्रोविजनल एलिजिबिलिटी कार्ड, जिसकी वैलिडिटी वन ईयर होगी। अगर आपने ऑलरेडी ज्वाइन किया है तो आपको उस पर्टिकुलर सर्टिफिकेट की वैल्यू थ्री इयर्स रहेगी। सेम ये आपका जैसे आर्मी पब्लिक स्कूल्स होते हैं एपीएस, उनका जो एग्ज़ाम होता है उनमें जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई करते हैं उनको एक स्कोर कार्ड मिलता है, उसी स्कोर कार्ड को इन्होंने नाम दे दिया है प्रोविजनल एलिजिबिलिटी कार्ड। उसके बाद ये जो आपकी मैंने बताया था सिलेक्शन होगी कैंडिडेट्स की, वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होगी। पेपर वन होगा, टू होगा। पेपर वन आपका थर्टी क्वेश्चंस आएंगे जो एमसीक्यू फॉर्म में होंगे और फोर्टी मिनट्स का रहेगा। पेपर टू आपका फिफ्टी एमसीक्यूज होंगे जो एटी मिनट्स के रहेंगे। टोटल ड्यूरेशन आपकी होगी टू आवर्स की और इसमें आपके एटी क्वेश्चंस रहेंगे। तो चलिए, ये तो थी इंपॉर्टेंट चीज़ों जो मैंने आपके प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया था। सो ऐसी अपडेट्स के लिए पूरा प्रोसेस एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा एंड ऑल्सो ऐसी फ्यूचर अपडेट्स के लिए हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, चैनल है, उसको भी ज़रूर फॉलो करिएगा। उसमें जो लेटेस्ट अपडेट्स होती हैं, फ्री स्टडी मटेरियल होता है, पुराने जो सैम्पल पेपर्स होते हैं DAV Staff Recruitment जो पहले अदर स्टेट्स में था, इस बार तो ऑल ओवर इंडिया कर दिया, लेकिन पहले जो वेस्ट बंगाल, झारखंड, भुवनेश्वर, मध्य प्रदेश इस साइड जो एग्ज़ाम होता था, लेकिन इस बार जो eligibility criteria all over India में कर दिया, बेशक आप डीएवी में जॉब कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो चलिए देखते हैं एलडीसी और यूडीसी का सिलेबस। तो ये सारी क्लासेस का सिलेबस है, क्लासेस मीन टू से अकॉर्डिंग टू your post. तो इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ सो that आप इसको क्लियरली देख सकें। या this one. तो देखिए फ्रेंड्स, PRT, TGT, PGT, ministerial post ऊपर मैंने एक्सप्लेन कर दिया और प्री प्राइमरी पोस्ट इसका सिलेबस मैंने पहले ही आपको एक्सप्लेन कर दिया, उसके लिए आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। थोड़ा सा मैं आपको इंट्रो दे देता हूँ। अप टू फिफ्थ क्लास तक प्री प्राइमरी का आप जो तैयारी करिए एनटीटी की, जिसमें आपका इंग्लिश रहेगी। इंग्लिश में आपका जो टॉपिक रहेंगे वो टॉपिक ही आपको मैं बता देता हूँ। जनरल इंग्लिश में आपके सबसे पहले noun, pronoun, verb, determiners, tense, articles और उसके बाद आपके नाउन्स रहेंगे, एडजेक्टिव्स रहेंगे, एडवर्ब रहेंगे। ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपकी रहेंगी पेपर वन में, इंक्लूडिंग आपकी सेंटेंस करेक्शन, सिनोनियम्स, एंटोनियम्स और कोई लिटिल बिट पैसेज भी आ सकता है। पीआरटी है जो, उसके लिए भी आप देख सकते हैं क्लासेस कौन कौन से, उसके अकॉर्डिंग आपने कौन सी क्लासेस का सिलेबस टैली करना है, तो इसके लिए आप पीआरटी और टीजीटी के लिए प्रिपेयर करें। मैं आपको यही प्रेफर करूंगा। इसका वैसे क्लास सिक्स तक होता है, सेवन तक होता है, बट मैं ही प्रेफर करूंगा आप टेंथ तक ये दोनों के लिए प्रिपेयर करें। पीजीटी के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, क्लास प्लस वन, प्लस टू और ऑनर्स के आपको सब्जेक्ट सीट करने पड़ेंगे। तो चलिए मेन आते हैं अपने आज का जो वीडियो हमारा कि आपका एलडीसी एडम और अकाउंट्स के लिए आपको क्या-क्या तैयारी करनी चाहिए सो डैट आप उस पर्टिकुलर एग्जाम को क्वालिफाई कर सकें। तो देखिए एलडीसी एडम एडमिनिस्ट्रेशन और अकाउंट में इतना डिफरेंस है कि अकाउंट्स में आपको टैली ईआरपी आनी चाहिए, उसके रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। पहले आप सीबीटी क्वालिफाई करिए, प्रैक्टिकल चलो बाद में है, बट इसके अकॉर्डिंग आपका सिलेबस आएगा पेपर में। यूडीसी में भी ऐसा ही आएगा सिलेबस। तो आगे जो सिलेबस हम डिस्कस करेंगे वो देख लीजिए, मैंने डिटेल में यहाँ पर पूरा आपको एक्सप्लेन किया है। तो ये रहेगा आपका पूरा Ministerial Posts का सिलेबस, जिसमें आपको कंप्यूटर फंडामेंटल्स, फंडामेंटल्स रहेंगे, जिसमें आपकी जनरेशन्स हो गई, आ, उसके बाद इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हो गए, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर हो गए, देन अदर जो इम्पोर्टेंट फंडामेंटल्स में आता है वो सारी चीज़ें, जैसे हाँ इसमें एक दो टॉपिक और हैं, नेटवर्किंग के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। फिर कंप्यूटर बेसिक्स हो गए, जिसमें आपको कंप्यूटर बेसिक की नॉलेज होनी चाहिए, इंक्लूडिंग एम एस ऑफिस, जिसमें वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, ये आपको पता होना चाहिए कि ये क्या होते हैं और उसके अकॉर्डिंग इनके शॉर्टकट्स वगैरह हो गया। और उसके बाद जो भी इसमें आप पेजेस यूज़ करते हैं, ओरिएंटेशंस वगैरह हो गई, ये सारा कुछ इसमें क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इंक्लूडिंग शॉर्टकट्स। फुल फॉर्म्स आएंगी और internet and its services, internet क्या होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू हो गया, डोमेन्स होगी, जीमेल होगी। जीमेल के लिए जब हम कोई, कोई भी ईमेल करते हैं उसके लिए हमें कौन-कौन से जो, अ, कंपनीज हैं इंटरनेट फैसिलिटी, अ, और ईमेल फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। ब्राउज़र क्या होता है, लैन क्या होता है, मैन क्या होता है, वैन क्या होता है, पैन क्या होता है, सैन क्या होता है। There are so many types of network, ये आपको पता होने चाहिए। जैसे आजकल ऑप्टिकल फाइबर्स नेट काफ़ी फाइव जी चल रहा है, उसके रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। टैली ईआरपी, टैली ईआरपी आपको आएगी ज़्यादातर जो आपका होगा अकाउंट्स का, बिकॉज उसमें जो आपको सारा अकाउंट्स का सैलरी वगैरह क्रिएट पड़ने करनी पड़ेगी जब आपकी सिलेक्शन वगैरह हो जाएगी, फिर लास्ट में बैलेंस शीट्स वगैरह बनेगी। टैली में काफ़ी इजीली बनता है, जो भी आपका बिलिंग का काम होता है वो सारा टैली में ही होता है। Tally is accounting software which is use to for accounting work. और इसमें जितना आपका साल का प्रॉफिट हो गया, कितना आपने डिडक्शन किया, कितना आपके पास पैसा था, वो सारा कुछ टैली में ऑल ओवर जो सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर होता है टैली का ऑटोमेटिक जनरेट कर देता है। फॉर्मूलाज आएंगे आपको, फॉर्मूलाज जैसे एक्सेल के फॉर्मूलाज हो गए, आपने बैलेंस शीट क्रिएट करनी है, वी लुकअप हो गया, एच लुकअप हो गया, ऐसे फॉर्मूलाज, सम, एवरेज फंक्शंस हो गए, काउंट फंक्शंस हो गए, कॉमन से फंक्शंस जो हम एक ऑफिशियल वर्क के लिए यूज़ करते हैं, ऑफिस वर्क के लिए यूज़ करते हैं। इसके बाद बाद जनरल अवेयरनेस आएगी, साथ के साथ अर्थमेटिक मीन्स मैथमेटिक्स का आएगा टॉपिक जिसमें प्रॉफिट लॉस, उसके बाद और भी जितने मतलब आपको पता है चैप्टर्स वगैरह कौन से होते हैं मैथमेटिक्स के वो आएंगे, बिकॉज अकाउंटिंग का वर्क है, कॉमन सी बात है कि आपको ये नॉलेज होनी चाहिए। और अगर तो कॉमन सी बात है, अगर अकाउंट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं यूडीसी और इसके लिए, तो आपका बैकग्राउंड या तो ग्रेजुएशन होगा या बीकॉम होगा। अगर बीकॉम है तो आपको काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो मैंने आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसके साथ साथ आपका जो पेपर रहेगा, एक मेन पता है आपको, एक जनरल पेपर रहेगा जिसमें आपको जनरल इंग्लिश के बारे में बता दिया। इसके साथ आपको टॉपिक्स मैंने बता ही दिए स्टार्टिंग में, noun, pronoun, verb, determiners, tense, articles, उसके बाद वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब, ये सारा कुछ। तो इसके साथ साथ ये जो मैंने आपको टॉपिक बताए, जनरल इंग्लिश भी इंपॉर्टेंट है, एप्टीट्यूड और जीके के लिटिल बिट क्वेश्चंस आएंगे। तो ये तो था आपका एलडीसी, यूडीसी और दोनों के लिए जो अकाउंट्स और एटम का सिलेबस। लाइब्रेरियन के लिए जो आपका सिलेबस रहेगा अप टू ग्रेजुएशन, लाइब्रेरी को कैसे मैनेज कर सकते हैं, ऑनलाइन लाइब्रेरीज में इंटरनेट भी आएगा बिकॉज लाइब्रेरी में आजकल सारा जो आपको पता है डिजिटल लाइब्रेरीज हो गई हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आ सकता है। प्रॉपर अगर आप बात करें कि हमें ये सिलेबस फॉलो करना है, वो कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। ये जो मैं आपसे सिलेबस यहाँ पर डिस्प्ले कर रहा हूँ, शो कर रहा हूँ, ये जो सामने आपके सारा मैंने सिलेबस अपीयर किया है, जिन कैंडिडेट्स ने प्रीवियस ईयर जो एग्ज़ाम हुआ था in other states like West Bengal side, तो वहाँ की मैंने जो एम्प्लॉयज़ हैं जो ऑलरेडी जॉब करते हैं, जिन्होंने सीबीटी दिया था, उनसे ये सारा मैंने टैली किया है। एक दो टॉपिक आपके आगे पीछे हो सकते हैं। तो ये था आपका सिलेबस Ministerial Posts के लिए। म्यूज़िक का सिलेबस क्या रहेगा इसका मुझे क्लियर नहीं है, बट जो भी आपके आ, सुर वगैरह होते हैं और जो भी आपकी कह लो केमिस्ट्री वगैरह होती है, केमिस्ट्री मतलब नॉट केमिस्ट्री जो फिजिक्स केमिस्ट्री वाली है, केमिस्ट्री मतलब कि आपने सुर कैसे क्रिएट करने हैं, आपके सार हो गए, ये सारा कुछ उसमें आएगा। लाइब्रेरियन पोस्ट के लिए लाइब्रेरी का जो मैनेजमेंट होता है पूरा उसके रिलेटेड आपको आएगा। जैसे मैंने आपको बता ही दिया डिजिटल लाइब्रेरीज हो रही हैं उसके अकॉर्डिंग आएगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो रिगार्डिंग Ministerial Posts syllabus। उसको देखिए, अगर आपको कोई डाउट क्यूरीज हैं, जो आपको लगता है कि हाँ ये भी चीज़ उसमें होगी, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, बिकॉज एक आधा टॉपिक कई बार स्किप हो जाता है। अगर आपको लगता है कि ये भी उसमें आया था या आएगा अकॉर्डिंग टू दिस, तो ज़रूर हमारे साथ शेयर करिए, मैं उसको आपके अदर जो मेरे ग्रुप्स हैं उसमें शेयर कर दूंगा। और ऐसी अपडेट्स के लिए हमारा ज़रूर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, सो डेट इन फ्यूचर जो भी ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स आएंगी उनका जो नोटिफिकेशन है आपको टाइमली मिलता रहे। और वीडियो को ज़रूर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, स्पेशली जो मिनिस्ट्रियल पोस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, बिकॉज उनको काफ़ी ज़्यादा डाउट्स हैं, मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं स्पेशली फॉर सिलेबस। बाकी सेकेंड मार्च को आपकी फर्स्ट शिफ्ट स्टार्ट हो रही है फॉर इंग्लिश पीजीटी, तो उसमें मैं आपको सारा प्रोसेस बता दूंगा कि आपका सीबीटी कैसा रहा। और एक और चीज़ आपको बता दूं, सीबीटी आपने कैसे देना है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, उसका इंटरफेस कैसा रहेगा, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो होता है, मतलब कंप्यूटर पर कैसे देंगे, ये सारा मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। बिकॉज आपके नेक्स्ट जो सब्जेक्ट्स हैं, जैसे पंजाबी का है, पंजाबी वाले कंप्यूटर्स का बहुत कम यूज़ करते हैं, हिंदी वाले भी बहुत कम यूज़ करते हैं, चलो मैथमेटिक्स वाले तो करते रहते हैं, साइंस वाले भी करते रहते हैं, एनटीटी वाले बहुत कम कंप्यूटर्स का यूज़ करते हैं, बिकॉज आजकल तो स्मार्टफोन है, वो तो चलिए कॉमन सी बात है, सभी को यूज़ करने आता है। But if you talking about your computers, तो उसको ऑपरेट करने में, माउस पकड़ने में जो नॉन टेक कंप्यूटर फील्ड से हैं तो उनको काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो वो मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया, आप उसको भी देख सकते हैं। बाकी जुड़े रहिए, जो भी लेटेस्ट आपके एग्ज़ाम होते जाएंगे उसका एक सर्वे करके मैं वीडियोस अपलोड करता रहूँगा, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। जैसे मैं एक्सप्लेन करूँगा डॉक्यूमेंट्स क्या लेकर जाएंगे, वहाँ का जो माहौल था कैसा था, लैब्स कैसी थी, नेट कनेक्टिविटी कैसी थी, रूम में कितने स्टूडेंट्स थे, जो इंटरफेस था पूरा एग्ज़ाम का कैसा था, पेपर वन के बाद पेपर टू शुरू हो गया है, पेपर वन के बाद आपको स्टॉप मिला, वैसे तो पेपर कंटिन्यू चलेगा टू आवर्स का है। तो ये सारा मैं आपको प्रोसेस नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूंगा, जिसमें मैं आपको सारा प्रैक्टिकल स्टेप्स बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना for future updates. So thank you friends for watching this video and for your valuable time.